So hey guys, welcome back to the channel the Bitcoin Burner. So आज की वीडियो होगा क्विक अपडेट कार्डानो के बारे में। चलेंगे कार्डानो के चार्ट पे और स्टडी करेंगे प्राइस एक्शन, जानने की कोशिश करेंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स एंड कौन से वो लेवल है जहाँ पे आपको रेजिस्टेंस देखने को मिल सकती है, प्राइस रिजेक्ट हो सकता है, और कौन से वो लेवल है जहाँ पे आप लॉन्ग टर्म के लिए कार्डानो को बाय सक, कर सकते हो अगर आपको आगे डिप देखने को मिलती है। प्लस बात करेंगे कुछ ऑल्ट्स की जो कि डिप में है काफ़ी ज़्यादा और आप बाय कर सकते हैं, पोटेंशियल आपको हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट मिल सकता है। सो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कोशिश करेंगे वीडियो को पूरा देखें और एंड तक देखें। एंड यस, प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें क्योंकि लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है और हमारा कंटेंट आगे तक पहुँचता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलें एंड हमारा टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। सो, सीधा शुरू करते हैं। बात करें अगर मार्केट की तो कल से लेके अब तक बिटकॉइन ऑलमोस्ट 3.60% का करेक्शन दिखा चुका है। करंटली बात करें तो 56,700 की रेंज में है एंड हमको जो है इसकी वजह से मेजर ऑल्ट्स में काफ़ी डिक्लाइन देखने को मिला है। अगर हम इथेरियम की बात करें तो 2.28% से डाउन है, Cardano 2.39, Sol 4.42, Polkadot 2 and XRP 1.78। XRP काफ़ी स्टेबल रह रहा है। एंड ये है कुछ जो है मार्केट का जो सीन चल रहा है। सीधी बात करेंगे, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे तो चलते हैं कार्डानो पे। यार कार्डानो करंटली बात करें ज़्यादा वॉल्टिलिटी ना शो करता हुआ अभी 1.78 डॉलर्स पे एग्जिस्ट कर रहा है, 0.77% से डाउन दिखा रहा है। अगर हम बात करें trade volume last 24 hours में 8% का एक अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिला था, वो यही वाला था जब हमको थोड़ा सा अपवर्ड मोमेंटम देखने को मिला था, जब प्राइस 1.81 चली गई थी, 1.82 के आसपास। बट उसके बाद हमको डंप का ट्रेड वॉल्यूम देखने को मिला है और यही रीज़न है इसके इंक्रीमेंट का। इवन हम लास्ट सेवन डेज़ में देखें तो हमको trade volume on declining level देखने को मिल रही है, जिसका मतलब कम वॉलेटिलिटी और प्राइस धीरे धीरे नीचे जाता है। एंड अगर हम लास्ट वन मंथ में देखें तो लास्ट वन मंथ में आप देखेंगे जो ट्रेड वॉल्यूम यहाँ पे मिल रही है ये हमको कब देखने को मिल रही थी, काफ़ी पहले, नियर अबाउट बात कर सकते हैं ये भी फिफ्टींथ को भी डंप था, तब भी तब भी same amount of trade volume देखने को मिल रही थी। तो करंट जो ट्रेड वॉल्यूम है, बात करें अगर हम कार्डानो की, काफ़ी लो है, जिसके करके वॉलेटिलिटी नहीं है एंड इन्वेस्टर्स का ध्यान अभी इस पर बिल्कुल नहीं है। मोस्टली जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं वो अभी ध्यान दे रहे हैं और देख रहे हैं मार्केट किस तरफ मूव करेगी, क्योंकि जो बड़े बिग प्लेयर्स हैं वो एक टाइम पे प्रॉफिट पुल ऑफ कर रहे हैं और वो देखने को मिल रहा है। ये करंट टाइम है जहाँ पे थोड़े थोड़े प्रॉफिट्स बुक होने शुरू हो गए हैं एंड हमको ऑल्ट्स, बिटकॉइन और एथीरियम सब में गिरावट देखने को मिल रही है। बात करें अगर ट्रेड वॉल्यूम के हिसाब से तो ट्रेड वॉल्यूम के हिसाब से अभी ट्रेड वॉल्यूम आपको टॉप थर्टीन कॉइन्स में कहीं पे भी कार्डानो देखने को नहीं मिलता है, जो कि आपको क्लियरली सिग्निफाई कर रहा है कि कार्डानो की ट्रेड वॉल्यूम काफ़ी कम है। इवन अगर हम बात करें XRP, Dogecoin, Fantom, Tron की भी ज़्यादा है, कार्डानो नंबर ट्वेंटी फर्स्ट पे आता है। सो जैसे ही बाय मार्केट स्टेबल होगा, जब ऑल्ट कॉइन्स अपर की तरफ मूवमेंट करना शुरू कर देंगे और बिटकॉइन पंप होगा, तब हम कह सकते हैं कि हमको जो कार्डानो की तरफ काफ़ी अच्छी रैली देखने को मिल पाएगी, क्योंकि जब ट्रेड वॉल्यूम है ऑब्वियसली टॉप टेन ऑल्ट्स सबसे पहले प्रेफरेबल होते हैं जिनको सबसे ज़्यादा वॉल्यूम जाती है, और ऐसी वॉल्यूम अभी कार्डानो के ऊपर नहीं देखने को मिल रही है। करेंटली बात करूँ कार्डानो काफ़ी लो चल रहा है। इवन अगर हम उसके ऑल टाइम हाई से बात करें तो अपने ऑल टाइम हाई से करंटली 42.50% डाउन है। ऑल टाइम हाई 3.101 है जो कि तीन महीने पहले बनाया था। एंड मोस्ट प्रॉब्ली आपको कार्डानो टू डॉलर्स के ऊपर स्टेबल देखने को मिलने वाला है कुछ आने वाले दिनों में। प्लस जो है two dollars thirty forty cents की कुछ रेजिस्टेंस है इंपॉर्टेंस, जैसी वो ब्रेक करेगा हमको अब अपवर्ड मोमेंटम देखने को मिलने वाला है। क्योंकि हम बात करें स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स की जो प्लेटफॉर्म है उसमें हमारा जो कार्डानो है नंबर थ्री पे हमको देखने को मिलता है। अगर हम चेक करें स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स प्लेटफॉर्म तो एथीरियम के बाद सेकेंड नंबर पे सोलाना आता है और उसके बाद कार्डानो आता है। तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कार्डानो आने वाले दिनों में काफ़ी अच्छा परफॉर्म करने वाला है, जैसी मार्केट थोड़ी सी स्टेबल होने वाली है। बात करें अगर हम चार्ट्स पे तो चार्ट्स पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात कर लेते हैं। करंटली <coughs> जो चार्ट है हमारा काफ़ी नॉर्मल चल रहा था एंड कल हमारा जो ये सपोर्ट लेवल बना हुआ था one point triple seven and ये ब्रेक हुआ, हमको देखने को मिला कि, कि कल की नाइन थर्टी की कैंडल स्टिक क्लोजिंग थी इसके नीचे हुई एंड उसके बाद पंप डंप देखने को मिला है हमको। एंड करेंटली सिचुएशन है कि one point triple seven act कर रहा है एज रेजिस्टेंस। अगर मैं बात करूँ एक लेवल ऑफ मीडियम में जहाँ पे कुछ बाय ऑर्डर्स देखने को मिले हैं तो वो हम कह सकते हैं ये वाला लेवल, यप। सो अगर आप देख रहे हैं तो ये वाला लेवल है कुछ जो नियर अबाउट नाइनटीन से एक्ट कर रहा है, तो 1.754 इस लेवल पे आपको एक सपोर्ट देखने को मिल सकती है। तो ये लेवल को इग्नोर मत करें क्योंकि हमको देखने को मिला है कि लास्ट कुछ टाइम से ये लेवल सपोर्ट दे रहा है। इमीडिएट रेजिस्टेंस लेवल हमारे पास कौन सा है वन पॉइंट ट्रिपल सेवन का एंड जैसे ही ये ब्रेक होगा इसके ऊपर फोर आवर में कंफर्मेशन मिलेगी। तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना हुआ है कल ट्वेंटी सेकंड से लेके कल का पूरा दिन और आज का पूरा दिन। तो ये रहने वाला है वन पॉइंट एट जीरो सेवन का लेवल और वन पॉइंट एट थ्री फोर का लेवल होने वाले रेजिस्टेंस वाले, क्योंकि आपको मूविंग एवरेजेस देखने को मिल जाती हैं। एंड अगर मैं इवन वन डे पे बात करूँ तो वन डे पे करेंटली हम मूविंग एवरेजेस के काफ़ी नीचे चल रहे हैं, टू हंड्रेड मूविंग एवरेज के नीचे चल रहे हैं। सो जैसे ही one point eight seven eight जहाँ पे two hundred moving average exactly वहीं पे है वन पॉइंट एट सेवन नाइन पे, ये अगर जैसे ही पंप से ये रिक्लेम होगा तो हम अपवर्ड मोमेंटम की तरफ देखने को मिल सकता है हमको जो है कार्डानो का सारा प्राइस एक्शन। प्लस अगर बात करें कुछ ऐसे लेवल्स जहाँ पे मैं कार्डानो को क्यूमुलेट करने की सोचूंगा, अभी अब हम देखें तो जो बिटकॉइन है करंटली फिफ्टी फाइव सेवन फिफ्टी का लेवल अभी भी काफ़ी अच्छे से रिस्पेक्ट हो रहा है, जो कि लास्ट टाइम डंप में नाइनटीन्थ को भी देखने को मिला था, which is a positive sign और बता रहा है कि कैसे नीचे काफ़ी ज़्यादा बाय ऑर्डर्स लगे हुए हैं और एक भी कैंडलस्टिक इस एरिया के पास भी क्लोजिंग नहीं हुई है। सो ये एक पॉजिटिव कह सकते हैं। सपोर्ट्स की बात करें हमारा fifty seven fifty five thousand seven fifty रह रहा है, उसके बाद फिफ्टी सेवन थाउजेंड का जो area fifty seven thousand fifty act कर रहा है एज अ रेजिस्टेंस, कब से लेके, जब से कल से लेके हमको ये डंप देखने को मिला है। सो, अगर बिटकॉइन इस एरिया में साइडवेज मूवमेंट करेगा तो जैसी मार्केट स्टेबल होगी हमको जो है पंप देखने को मिलेगा ऑल्ट्स में। और अगर क्योंकि बिटकॉइन ऑलरेडी काफ़ी डाउन चल रहा है फिफ्टी सिक्स थाउजेंड सेवन हंड्रेड के एरिया में है, तो आप कुछ एरियाज अगर चाहें तो यहाँ पे Cardano, not a financial advice, please अपनी स्टडी ज़रूर करें, अपना टीए करें, उसके अकॉर्डिंगली वर्क करें। बट ये कुछ ऐसा एरिया है जहाँ पे कुछ डॉलर कॉस्ट एवरेज करके आप कार्डानो ले सकते हो, ज़्यादा नहीं बट ये अगर आप चाहते हो कुछ ट्वेंटी थर्टी परसेंट के कार्डानो यहाँ पे लिए जा सकते हैं, जो कि मेरे हिसाब से मैं मानता हूँ।
अगेन डिप देखने को मिलती है। एक इंपॉर्टेंट लेवल जहाँ पे आप कार्डानो ले सकते हो वो रहने वाला है पहले तो one point seven five four का, उसके बाद कुछ ऑर्डर्स आप one point seven one eight से लेके वन पॉइंट सेवन टू के एरिया में लगा सकते हो। बट अगर ये जो सपोर्ट है, अगर ये वाली ब्रेक होती है वन पॉइंट सेवन वन एट वाली, तब हम नीचे आ सकते हैं टुवर्ड्स वन पॉइंट सिक्स या वन पॉइंट फाइव सेवन सिक्स के एरिया के अराउंड। तो ये एरिया का ध्यान भी आप ज़रूर रखें। इमीडिएट रेजिस्टेंस लेवल्स आपको मैं बता चुका हूँ। सो जो इमीडिएट रेजिस्टेंस लेवल्स हैं तो वो तो सीधे ही हैं आपके सामने, वन पॉइंट ट्रिपल सेवन, फिर one point eight zero seven, one point eight three two and उसके बाद हम पहुँचेंगे one point eight seven eight का एरिया जहाँ पे two hundred moving average daily में बैठी है। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट एरियाज हैं, ये कुछ एरियाज हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं। एंड बाकी मैं चार्ट्स टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट ऑल्ट्स की बात करूंगा जो कि आप कंसिडर कर सकते हैं बाय करना इस डिप के टाइम में। एंड मेरी नज़र में जो सबसे पहला ऑल्ट है वो रहेगा डोज कॉइन, क्योंकि डोज कॉइन जो मर्जी कहें स्टेबिलिटी प्रॉपर दिखा रहा है, कोई ऐसा टाइम नहीं देखने को मिल रहा है मैं कहूँ कि डोज कॉइन नीचे जैसे वन पॉइंट टू वन के पास था और आज काफ़ी अच्छी रैली देखने को मिली है, थोड़ी सी one point two two, zero point two two के आसपास देखने को मिली, सॉरी ज़ीरो पॉइंट टू वन के आसपास कल था, आज ज़ीरो पॉइंट टू टू के अराउंड। तो ये कुछ अच्छा सिग्नल दे रहा है क्योंकि जो ट्रेड वॉल्यूम है वो भी वन हंड्रेड एट परसेंट अप हुई है। सो डोज कॉइन पे नज़र ज़रूर बनाए रखें। मैटिक, मैटिक हमेशा से मैंने बताया था एथीरियम का one of the best scaling solution है एंड ये पंप होना, जैसे एथीरियम ऊपर जाएगा बिटकॉइन ऊपर जाएगा, पॉलीगॉन ज़रूर पंप होगा एंड काफ़ी अच्छे से रैली दिखा सकता है, तो आप इस कॉइन को इग्नोर बिल्कुल मत करें। थर्ड कॉइन जो कि काफ़ी ज़्यादा डंप देखने को मिला, अगर मैं बात करूँ लास्ट, अगर हम बात करें लास्ट एक महीने में हमने थर्टी एट तक जाते हुए देखा है चेन लिंक और करंटली twenty six almost twelve dollars के डिफरेंस पे बैठा है। एंड जैसे ही मार्केट स्टेबल होगा chain link will be the first coin जो कि बहुत अच्छे से पंप कर सकता है। सो चेन लिंक एक ऐसा कॉइन है जो अपनी लिस्ट में से निकाले मत एंड ज़रूर इस पर अपनी आंख बनाए रखें। बाकी यही अपडेट था मैं इस वीडियो में एंड I do hope आपको ये अपडेट बढ़िया लगा होगा और समझ आया होगा। एंड अगर आपको ये अपडेट पसंद आए तो प्लीज़ अपडेट वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, उनको बताएं कि क्या सीन चल रहा है मार्केट में कार्डानो को लेके और बिटकॉइन को लेके एंड कुछ इंपॉर्टेंट कॉइन्स जो वो बाय कर सकते हैं अगर वो चाहें। Again not a financial advice. And channel पे नहीं है, चैनल पे पहले भी आए तो प्लीज़ चैनल पे आए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि लेटेस्ट वीडियोस अपडेट्स आपको सबसे पहले मिले। बाकी हम कोशिश करते हैं डेली बेसिस पे बहुत मस्त मस्त अपडेट्स लाने का, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेगा। बाकी इस वीडियो के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखें एंड सी या।